आप सबी का स्वागत हैं मेरी यूट्यूब चैनल डिवाइन मेजिक में आज मैं आपको बताउगि जुलाई में भरडिया नौमी कब है भरडिया नौमी का क्या महत्व हैं मैं आपको यह भी बताउगी आप सब द्यान से सुनिएगा बरडिया नौमी एक अबुच सुमूरत है इस दिन किसी भी प्रकार की सभी सुब गतिविदियां आयोजित की जा सकती है बरडिया नौमी मुखे रूप से विवा जैसे शुब कार्यों के लिए जन मानस के बीच अधिक प्रसिद है हिंदू मानेताओं के अनुसार देवशयनी इकादसी के बाद चार महिने के लिए मांगलिक एवं शुब कार्यों नहीं किये जाते मानेताओं के अनुसार देवशयनी इकादसी से भगवान विश्मू चतुर मास के लिए गहरी योग निद्रा में चले जाते हैं तक पश्याद भगवान विश्मू सीधा देव उठानी इकादसी पर चतुरमास समाप्ति के साथ योग निद्रा से उठते हैं। उसके पश्याद सुब एवं मांगलिक कारे फिर से प्रारंब हो जाते हैं। विवायत जीवन का प्रारं बिना भगवान लक्ष्मी नारायन के आश्रवात से संपन नहीं माना जाता। इसी कारण भगवान श्री लक्ष्मी नारायन के योग निद्रा में होने से कोई शुब कारे नहीं किया जाता। भरडिया नौमी को विभिन बोली भास एवं छेत्र के अनुसार भरडिया नौमी, भरडिया नौमी, भरली नौमी, भरली नावामी, भदरिया नौमी, भदरिया नौमी, कंदर्प नौमी एवं भदरिया नौमी नामों से भी जाना जाता है भरडिया नामी ही क्यों? विवा के साथ होने वाले अन्य सुबकारियों का समापन होने में एक दो दिन का समय लग जाता है तता देवशेनी इकादसी तक सारी सुबकारे संपन होना भी अवश्यक है अता सुब कारे हेतु देवशेनी इकादिसी से तुरंत पहले सबसे सुब तिती भरडिया नौमी को ही माना जाता है अबुज मूरत क्यों कहा जाता है? समाने जन में कुछ अबुज मूरत जैसे बसंद पंचमी, फुलेरा दोज, अक्षेत रित्या, भरडिया नौमी तथा देवोठान को माना जाता है परंतु अधिकतर जोतिस अबुज मूरत जैसे अवधर्ना को नहीं मानते हैं इस साल भरडिया नौमी 15 जुलाई को है, भरडिया नौमी असार शुक्ल नौमी को मनाई जाती है इस दिन अबुज सुब विवा मूरत निकलते हैं इसमें विवा, ग्रै परवेश, भजन कीरतन, मंदिर में प्रातना, आदी सभी सुब कारे किये जा सकते हैं धन्यवाद